ध्यान से सुनना राज ये गहरा मैं धीरे से खोल रही हूँ, कानों से नहीं दिल से सुनना मैं हिंदी में बोल रही हूँ। आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में हिंदी दिवस के इस विशेष कार्यक्रम में मैं अनुराधा पांडे आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। जिस तरह से एक राष्ट्र का राष्ट्र चिन्ह होता है, राष्ट्रध्वज होता है, राष्ट्र पक्षी होता है, राष्ट्र पशु होता है, उसकी सीमाएं होती हैं, उसी तरह से उस राष्ट्र की एक भाषा होती है। पूरे राष्ट्र को एक सूत्र में बांधने वाली अगर कोई भाषा है तो वो है हिंदी। जी हाँ, हिंदी हमारे दिलों की भाषा, हमारी भावनाओं की भाषा, हमारे रोज़गार की भाषा है। तो आइए इस हिंदी को क्या हम केवल एक दिवस में समेट सकते हैं? मेरे ख्याल से नहीं। ऐसे में हिंदी को कम से कम एक दिन तो सलाम करना बनता है। हम हर साल 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। आइए इसी क्रम में आज के इस विशेष कार्यक्रम में मैं आपका परिचय करवाऊं हमारे आज के विशेष अतिथियों से जो हमारे साथ यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं। सबसे पहले मैं आपका परिचय करवा रही हूँ श्री रुद्रनाथ मिश्र जी से, जो उप महाप्रबंधक हैं एनएमडीसी में। उसके बाद हमारे साथ हैं श्रीमती माया देवी जी, जो कि उस्मानिया विश्वविद्यालय की हिंदी विभाग की विभागाध्यक्ष हैं। और हमारे साथ आज हैं श्री सुब्बा राव जी, जो कि वरिष्ठ राजभाषा अधिकारी हैं एनजीआरआई में। तो आज हम जानना चाहेंगे हिंदी का किस तरह से विकास हो रहा है और हिंदी का परचम आज राष्ट्र में तो फैला ही है, विदेशों में कहाँ तक फैला है, ये हम जानेंगे आज की इस विशेष परिचर्चा में। मैं आप सभी का एक बार पुनः स्वागत करती हूँ आज के इस विशेष कार्यक्रम में। आ, सर, जब बात आती है हिंदी की तो आप की तरफ मैं सबसे पहले देख देखती हूँ। ये बताइए सर कि 14 सितंबर को ही हम लोग क्यों हिंदी दिवस मनाते हैं?
देखिए, 14 सितंबर को हिंदी दिवस हम लोग इसलिए मनाते हैं कि इसी दिन 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत की जो संविधान सभा थी उसने हिंदी को संघ की राजभाषा, यूनियन की जो राजभाषा है उसके रूप में अपनाया था, अंगीकृत किया था। इसलिए इस विशेष दिवस को याद करने के लिए हम 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाते हैं।
जी मैडम, मैं आपकी तरफ जब रुख करती हूँ तो जैसा मैंने आपके परिचय में पढ़ा कि आप मराठी भाषी हैं, तेलुगु भी बोलती हैं और आपने अब आप अब हिंदी में कार्य कर रही हैं, हिंदी पढ़ा रही हैं। तो अपने बारे में कुछ बताइए कि कैसे आपने अपने जीवन को आ, कब आपको लगा कि आपको हिंदी पढ़ना है और आगे चल के हिंदी पढ़ाना भी है और क्यों?
सबसे पहले आ, हिंदी दिवस की आ, सभी भारतवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं।
मैडम आ, मेरा जो गांव है वह इंद्रवेली है, जो आदिलाबाद ज़िले में है। वहाँ से मैं आती हूँ। मेरा जन्म इंद्रवेली में हुआ है और आ, मेरी जो पढ़ाई है दसवीं तक मैंने मेरे गांव से की है और उसके बाद मैंने मेरी पढ़ाई हैदराबाद से की है। हैदराबाद में मैंने inter, degree, MA, MPhil, PhD की पढ़ाई की है। तो आ, मेरा मराठी मीडियम था डिग्री तक। फिर उसके बाद जो है मैंने आ, अपने आ, <laughs> जीवन को मतलब आगे बढ़ाने के लिए, कामकाज करने के लिए हिंदी को मैंने चुना। क्यों? क्योंकि आ, हिंदी की तरफ मुड़ने का मेरा जो आ, ये था, विचार था, वो क्यों मुझे मतलब हिंदी से लगाव लगा और क्यों मैं आकर्षित हुई, तो उसका कारण ये भी है कि मैं बहुत पिछड़ा एरिया है हमारा आदिलाबाद ज़िले का, मतलब एजेंसी एरिया है और बहुत गरीब घर से भी मैंने मेरी पढ़ाई की है। और इसीलिए फिर वहाँ पर जो मेरा गांव है इंद्रवेली, वहाँ पर पहले मराठी मीडियम था, फिर बाद में मतलब तेलुगु मीडियम भी आया। तो मातृभाषा मराठी होने के कारण आ, पहले मेरी पढ़ाई मराठी में हुई। फिर यहाँ पर हैदराबाद में मराठी महाविद्यालय से मैंने डिग्री की और फिर डिग्री के बाद अब क्या पढ़ा जाए, क्योंकि हिंदीतर भाषिक क्षेत्र में हम लोग रह रहे हैं, तो इसके बाद क्या किया जाए क्या नहीं, ये वाला प्रश्न हमारे सामने था।
जी। जी।
लेकिन फिर मैंने सोचा कि क्यों ना प्रोफेसर बनूं और फिर मुझे वैसे भी कबीर वगैरह बहुत पसंद थे, तो फिर मेरा विचार था कि कबीर पर मैं काम करूं, तो क्या कैसे किया जाए, क्योंकि गांव से आई थी तो ज़्यादा जानकारी नहीं थी, लेकिन मैं कॉलेज फर्स्ट आई थी, इसलिए वहाँ की प्रिंसिपल ने, कुलकर्णी सर ने जो है मुझे आगे की पढ़ाई के लिए उन्होंने मेरा मार्गदर्शन किया।
जी। जी।
और दादेगांवकर सर करके सेंट्रल यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे, उनके द्वारा मुझे सेंट्रल यूनिवर्सिटी में हिंदी कोर्सेज चलते हैं और अगर आप वहाँ पर एडमिशन लोगे तो बहुत अच्छा रहेगा करके सुझाव दिया।
जी।
फिर उसके बाद मुझे तो करियर बनाना ही था, क्योंकि बहुत परिस्थिति ख़राब थी घर की और मुझे कुछ न कुछ करना है, ये वाला विचार मेरे मन में था। तो मैंने जो है कबीर भी मुझे बहुत पसंद थे, क्योंकि डिग्री में और इंटर में वगैरह और फिर स्कूल में भी हमने आ, उनके दोहे वगैरह पढ़े थे, तो इसलिए मैं कबीर पर काम करना चाहती थी। लेकिन जैसे मुझे पता चला कि नहीं मतलब इनके ऊपर बहुत ज़्यादा काम हुआ है, तो फिर क्या किया जाए, तो फिर मेरे सामने और एक आदर्श मतलब डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का आदर्श भी मेरे सामने था, क्योंकि बचपन से मन मैंने उनको पढ़ा था और मेरे में एक स्फूर्ति आई थी, एक शक्ति आई थी उनकी जीवनी पढ़कर, और उनका जो भी संघर्ष रहा है, उनके जो विचार है वो मुझे ज़्यादा पसंद थे।
जी।
तो क्यों नहीं इनकी विचारधारा पर, और उन्होंने कबीरदास को अपना गुरु माना था।
अच्छा।
तो इसीलिए मैंने ये सोचा कि अंबेडकर की विचारधारा पर क्यों न काम किया जाए।
हम्म हम्म।
फिर मैंने दलित साहित्य जो कि डॉक्टर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की विचारधारा से निर्माण ऐसा दलित साहित्य दिखाई दिया।
हम्म हम्म।
पहले दलित साहित्य मराठी में दिखाई देता है और वो बाबा साहब की विचारधारा से ही पैदा हुआ दलित साहित्य है, क्यों ना उस पर काम किया जाए करके मेरे मन में आया। और तभी से मैंने मतलब हिंदी के ओर मैं अग्रसर हुई और मेरा शोध कार्य भी मैंने दलित साहित्य को लेकर हिंदी और मराठी दोनों का तुलनात्मक ऐसा अध्ययन मैंने किया।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं कबीर वाला पक्ष <laughs> मुझे वहाँ तक ले गया है।
अच्छा। ले गए।
तो ऐसा है।
अच्छा, तो आप कबीर से बहुत ही प्रेरित थीं और बिल्कुल सही बात है, कबीर जी ने जितने भी अपने दोहे लिखे हैं, जो भी उन्होंने लिखा है, उसमें वो कटु सत्य बोलते हैं, समाज को उसका दर्पण सीधे-सीधे दिखाते हैं।
हम्म हम्म।
बहुत अच्छा लगा मैम आपने अपने बारे में बताया। अब मैं रुख करती हूँ श्री सुब्बा राव जी की तरफ।
धन्यवाद।
सर, आप सरकारी कार्यालय में हैं, पूर्णतः सरकारी कार्यालय जिसे हम कहते हैं, तो आप भी अपने बारे में थोड़ा-सा बताइए कि कैसे आपने यहाँ तक की अपनी जो यात्रा है उसको पूर्ण की और यहाँ पर आने पर जब आप काम करते हैं तो कैसा आपको लगता है हिंदी में काम करना?
जी नमस्ते मैडम। पहले सबसे पहले मैं सभी भारतवासियों को आज़ादी का अमृत महोत्सव की शुभकामनाएँ एवं अभिनंदन करता हूँ और हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ देता हूँ। जैसे आपने पूछा कि हम हिंदीतर भाषी राज्य से हैं और आंध्र प्रदेश के गुंटूर ज़िले से हूँ मैं और मैं बचपन से चौथी कक्षा से हिंदी पढ़ना शुरू कर दिया और मैं इंटरमीडिएट तक आते आते ही दक्षिण भारत प्रचार सभा के जो राष्ट्रभाषा प्रवीण जो परीक्षा थी उसको मैंने उत्तीर्ण कर दिया और उसके बाद जैसे ही मेरा ग्रेजुएशन हो गया है, साइंसेस के साथ हुआ हालांकि, लेकिन उसके बाद मुझे लगा कि हिंदी साहित्य, मुझे या वास्तव में साहित्य और भाषा के ऊपर बचपन से ही बहुत रुचि थी।
जी। जी। हम्म। अच्छा।
और ग्रेजुएशन के बाद मुझे लगा, हालांकि हमने तेलुगु नहीं डिग्री में पढ़ी है, इसलिए मैंने सोचा कि हिंदी को लेकर ही हम आगे बढ़ेंगे। तो केंद्रीय विश्वविद्यालय हैदराबाद में मुझे एमए में सीट मिली है और वहाँ एडमिशन लेकर मैंने अपनी पढ़ाई हिंदी के साथ शुरू की है।
शुरू की। जी।
और एमए के बाद फिर एमफिल किया, फिर उसके बाद दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा से बीएड हिंदी में ही किया, हिंदी माध्यम से।
जी।
और उसके बाद 98 में आंध्र प्रदेश सरकार के जो अध्यापक के जो पद हैं वो भरे गए थे, उसमें मेरा सिलेक्शन हुआ।
जी।
मैं फिर मेरा जीवन जो है अध्यापक बनकर शुरू किया हिंदी के रास्ते पर।
तो हिंदी अध्यापक आप थे, पहले आप हिंदी पढ़ाना आपने शुरू किया और फिर उसके बाद आप धीरे जी।
जी। उसके बाद उसके बाद केंद्र सरकार में मेरी नियुक्ति गोवा स्थित राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान सी एस I R का एक कंस्टिट्यूएंट लेबोरेटरी है और उसमें अनुवादक के पद पर हुई है।
जी।
और उसके बाद जैसे ही हमारे ही प्रयोगशाला है, सी एस I R की प्रयोगशाला राष्ट्रीय भूभौतिकी अनुसंधान संस्थान एन जी आर आई जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, उसमें मेरी नियुक्ति फिर हिंदी अधिकारी के पद पर 2007 में हुई। वहाँ से फिर मेरी यात्रा ऐसे ही अच्छे से सुचारू रूप से हिंदी की सेवा करते हुए आगे बढ़ रहे हैं।
जी। जी। तो सर आप तेलुगु बोलते हैं और तेलुगु में आपने पढ़ाई भी की कुछ?
दसवीं कक्षा तक मेरा मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन तेलुगु।
दसवीं तक। जी जी। तो अभी कितना अंतर लगता है आपको? अ,
मैं यही बोलने वाला था कि भारतीय भाषाओं में मैंने अपने साहित्य एवं भाषा से जुड़ी यात्रा के दौरान मैंने यह महसूस किया कि भारतीय भाषाओं में कोई इतना बड़ा अंतर नहीं पा सकते हम।
जी। हम्म।
तेलुगु भाषा हो या हिंदी भाषा हो, सभी का जो मूल है वो संस्कृत से है।
जी।
और हालांकि ये अनुसंधानकर्ताओं को बताना चाहिए कि द्रविड़ साहित्य एवं भाषाओं पर संस्कृत का कितना प्रभाव है या द्रविड़ भाषाओं का संस्कृत पर कितना प्रभाव है, ये सब मैंने हाल हाल ही में एक लेख पढ़ रहा था, उसमें ये नेचर में पब्लिश्ड था ये पेपर, और उसमें बताया गया है कि सिंधु घाटी सभ्यता में हाथी के लिए एक शब्द तमिल का शब्द यूज़ करते थे सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान।
हम्म। हाँ। अच्छा। जी।
तो कहीं ना कहीं भारत की सभ्यता और संस्कृति में भारतीय सभी भाषाओं की भूमिका रही है और रहेगी भी।
हम्म। हम्म।
तेलुगु में या हिंदी में देखिए, तेलुगु में अगर कोई अच्छे से ज्ञाता है उसको हिंदी में कोई दिक्कत नहीं आती है, या हिंदी के कोई ज्ञाता है उसके बाकी भारतीय भाषाओं में भी कोई दिक्कत नहीं आती है।
हम्म। जी। जी।
जैसे मैडम ने अभी कहा है कि मराठी साहित्य और हिंदी साहित्य का जो तुलनात्मक अध्ययन उन्होंने किया है, उसमें आप कभी भी कहीं भी तुलनात्मक अध्ययन से यही पता चलता है कि भारतीय भाषाओं में एक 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 अंतःसूत्रता जो है वो पहले से थी और रहेगी।
जी। अच्छा, तो सर आपने बहुत अच्छी जानकारी दी हमें कि किस तरह से भारतीय भाषाएँ और हिंदी जो है वो अलग नहीं है, वो एक ही ढर्रे के दो पहलू हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी, तो अ, सर मैं अब आपकी तरफ रुख करती हूँ। आपका आ, हम जान नहीं पाए परिचय कि आप आपने कैसे अपना सफ़र तय किया, किन परिस्थितियों में आपको लगा कि मुझे हिंदी के लिए काम करना है?
जी जी मैडम, ऐसा है, एक तो पहले मैं आपको बताऊँ कि मैं उत्तर प्रदेश से हूँ और उत्तर प्रदेश के कानपुर ज़िले से हूँ और मेरा गांव उत्तरीपुरा है।
अच्छा। जी। जी।
एक्चुअली वास्तविक स्थिति ये है कि जैसा अभी सुब्बा राव जी ने कहा कि भारतीय भाषाओं में कोई भेदभाव नहीं है, सब एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। जब मैं अपनी शिक्षा ले रहा था उस समय मुझे ये मेरे जो घर में, मेरे परिवार में जो एक माहौल था वो हिंदी का था।
जी।
मेरी बहन डॉक्टरेट थी, वो महादेवी वर्मा पर उन्होंने पीएचडी की थी, मेरे भाई डॉक्टरेट थे, सब। तो ऐसा कुछ लगता था कि जैसे हिंदी हमारी न सिर्फ मातृभाषा है बल्कि हिंदी साहित्य के अंदर भी घुसकर और उसको पढ़ने की एक इच्छा शुरुआत से थी। और जहाँ तक नौकरी की बात है तो मेरे पिताजी अक्सर कहा करते थे, गांव में होने की वजह से वो जब भी कोई सरकारी कर्मचारी आता था तो उनको बहुत अच्छा लगता था और मुझसे कहते थे, देखो ये सरकारी कर्मचारी है, इसकी कितनी इज्जत होती है, तुम भी इस तरह कुछ बनने की कोशिश करो। उनसे मैंने प्रेरणा ली और मैंने अपनी शिक्षा पहले मैंने अंग्रेज़ी से एमए किया था।
जी।
जो मेरी रेगुलर जो नियमित का शिक्षा है वो अंग्रेज़ी से एमए किया मैंने। और अंग्रेज़ी से एमए करते समय मैंने ये देखा कि वास्तव में भाषा, चाहे वो अंग्रेज़ी हो चाहे हिंदी हो, बहुत समृद्ध है। हमें उसको देखना चाहिए, उसके अंदर क्या है वो पढ़ना चाहिए। और उसी समय मैंने भारतीय भाषाओं में की का अध्ययन किया और मुख्य रूप से हिंदी के बारे में जानने की कोशिश की और उसमें मुझे रुचि बढ़ती चली गई।
बढ़ती चली गई।
और एक जो आम भारतीय की एक जो इच्छा रहती है कि भाई नौकरी मिल जाए।
जी, जी।
और जैसा अभी मैडम बात कर रही थी तो मुझे बड़ा याद आ रहा था मुझे कि हिंदी बहुत रोज़गार प्रदान करने वाली भाषा है।
जी।
आज हम लोग अक्सर हिंदी के बारे में बात करते हैं, हिंदी में क्या है क्या नहीं है। आप देखें तो मैडम को हिंदी भाषी क्षेत्र, गैर हिंदी भाषी क्षेत्र से होकर भी हिंदी में का नौकरी मिली और हिंदी की सेवा उन्होंने की, हिंदी के बारे का व्यवसाय कर रहे हैं, हिंदी के बारे में बात कर रही हैं आज वो। उसी तरह से मैंने जब ज्वाइन किया केंद्रीय रेशम बोर्ड, तो हिंदी एक तरह से देखें मेरा जन्म ही राजभाषा कार्यान्वयन में हुआ, आज से लगभग तीस साल पहले।
हाँ। अच्छा।
मैंने केंद्रीय रेशम बोर्ड भारत सरकार का है, वस्त्र मंत्रालय का, उसमें मैंने कार्य ग्रहण किया था बेंगलोर में।
जी।
और उसके बाद फिर दिल्ली आया, फिर मैंने विदेश मंत्रालय में, जो भारत का विदेश मंत्रालय है, उसमें मैंने कार्य ग्रहण किया और वहाँ कुछ समय तक मैंने काम किया।
कर जी।
तो वहाँ पर रहकर मैंने देखा कि किस तरह से भाषा को, अपनी भाषा को विदेशों में किस तरह से प्रचारित किया जा रहा है, किस तरह से उसको हम आगे बढ़ा रहे हैं विदेशों में भी, क्योंकि एक हमारी पहचान है।
प्रचारित किया।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जैसा आपने शुरुआत में कहा कि राष्ट्रीय प्रतीक होता है, उसी तरह से हिंदी हमारी एक राष्ट्रीय प्रतीक है।
हम्म। हम्म।
जब राजभाषा बन गई है, वो हमारी राष्ट्रीय प्रतीक है, तो उसको विदेशों में किस तरह से आगे बढ़ाना है उसके बारे में वहाँ चर्चा होती थी।
जी। हम्म।
विश्व हिंदी सम्मेलनों का आयोजन जो होता है वो किया जाता था, उसमें हमारा सहयोग रहता था। तो वहाँ से फिर आ, कुछ समय पश्चात मुझे एक बैंक में नौकरी करने का अवसर मिला और मैं मेरी ये हमेशा से इच्छा रही कि अलग अलग क्षेत्रों में मैं देखूं कि वहाँ किस तरह से काम हो रहा है।
काम करूँ।
तो मैं बैंक में गया और मेरा बैंक में सिलेक्शन हुआ और मैं बैंक में चला गया।
जी।
दिल्ली में रहा, उसके बाद फिर विजयवाड़ा में रहा, फिर विजयवाड़ा से मेरा ट्रांसफ़र हुआ लखनऊ में, फिर मैं बम्बई में रहा और अब मैं हैदराबाद में हूँ।
जी। जी।
तो अगर हम देखें कि जो हम लोग अक्सर बात करते हैं राजभाषा में कई क्षेत्र हैं, क ख ग, मैंने सभी क्षेत्रों में काम किया और वहाँ मुझे ये पता चला कि आज भी मैं इस बात को मानता हूँ कि हिंदीतर भाषी क्षेत्रों में हिंदी के प्रयोग के प्रति ज़्यादा निष्ठा है।
<laughs> हम्म। हम्म।
वहाँ के लोग हिंदी सीखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं और उसको नियमानुसार प्रयोग भी करना चाहते हैं।
जी।
तो मेरी जो नौकरी रही वो शुरुआत में 1988 से जो शुरू हुई है वो राजभाषा में ही शुरू हुई और आज एनएमडीसी में मैं जब मैं आया तो एनएमडीसी में मैंने जब ज्वाइन किया तो मुझे एक उपक्रम में काम करने का मौका मिला, एक सरकारी उपक्रम में। जैसे हमारे सुब्बा राव जी सरकारी कार्यालय में काम करते हैं, इसी तरह मैं सरकारी उपक्रम में काम करता हूँ।
जी। उपक्रम।
अब देखिए दोनों जगहों पर काम करने में जो कार्य की प्रकृति है उसमें बहुत अंतर होता है और वो सीखते सीखते एक नया ज्ञान मिलता है, एक नया नॉलेज आता है हमारे पास में।
जी, जी।
एनएमडीसी में मैं आया तो आपको शायद पता ही होगा, आप लोगों को भी पता है, एनएमडीसी राजभाषा के क्षेत्र में बहुत आगे है।
जी, जी। काफ़ी काम होता है वहाँ पर, काफ़ी अच्छी तरह से राजभाषा का प्रयोग किया जाता है।
आज जी जी हाँ, अब बिल्कुल एक तरह से वहाँ के वर्क कल्चर में जिसे कार्य संस्कृति कहते हैं उसमें ही हिंदी समाई हुई है, ये कोई अलग काम नहीं माना गया।
जी।
इसी वजह से आप देखेंगे कि एनएमडीसी को राजभाषा कीर्ति पुरस्कार सत्रह बार मिल चुका है, जो पहले इंदिरा गांधी राजभाषा शील्ड के नाम से जाना जाता है।
जी, जी, जी।
यही नहीं, इस्पात मंत्रालय जो हमारा जो कंट्रोलिंग मंत्रालय है उससे हमें लगभग चौदह या पंद्रह बार राजभाषा शील्ड मिल चुकी है।
वाह!
और जैसे आप टॉलिक सरकार की है, वैसी टॉलिक एक उपक्रमों की है।
जी।
आजकल उसका कार्यभार बीडीएल के पास है, संयोजक बीडीएल है उसका। तो उन उपक्रमों की समिति के बारह बार हमको राजभाषा शील्ड मिल चुकी है। तो ये आ, मैं इस बात पे कोई घमंड नहीं, लेकिन मुझे गर्व ज़रूर है कि एनएमडीसी एक ऐसा संस्थान है जहां मैं आया और वहां पर देखा कि राजभाषा का काम किस तरह से अच्छे से किया जाता है।
अच्छे से चल रहा है।
और ये सब इसी वजह से, क्योंकि जैसा अभी बात हो रही थी कि शीर्ष प्रबंध तंत्र जो है, जो भी टॉप मैनेजमेंट है, उसका जब प्रेरणा और प्रोत्साहन मिलती है तो राजभाषा का काम आगे बढ़ता है और हिंदी भी आगे बढ़ती है। तो मुझे बड़ा गर्व है कि मैं ऐसी संस्था में काम कर रहा हूँ। मेरी जो सर्विस की जो मेरी यात्रा रही है वो मैंने आपको शेयर की।
<laughs> जी, जी, जी। अ, बहुत अच्छा लगा सर अ, कि आपने बताया किस तरह से आपने अलग-अलग क्षेत्रों में काम किया और क्या-क्या वहाँ के अनुभव रहे, वो भी आपने हमसे साझा किया हिंदी के बारे में।
जी जी।
मैडम, मैं जब आपको देखती हूँ तो फिर मुझे याद आता है यूनिवर्सिटी का वो माहौल, विश्वविद्यालय का, जहाँ बच्चे पढ़ने आते हैं। तो आज आप हिंदी विभाग की की अध्यक्ष हैं, आप उसको हेड कर रही हैं। तो वहाँ पर ये बताइए कि आप जब पढ़ती थी विश्वविद्यालय में और आज जब आप पढ़ा रही हैं एक विश्वविद्यालय में, तो कितना अंतर पाती हैं? बच्चों में कितना अंतर आप देखती हैं?
तो 2000 में मैंने एडमिशन लिया था एमए हिंदी में। तो उस समय की परिस्थिति को और अभी की परिस्थिति को अगर हम लोग देखेंगे तो बहुत ज़्यादा फ़र्क दिखाई देता है, क्योंकि हम लोग, मुझे लगता है कि गंभीर तरीके से हम लोग पढ़ाई करते थे।
अच्छा, आज के छात्र गंभीर गंभीरता नहीं है।
तो आजकल के छात्रों में जो है बहुत ढीलापन आया हुआ है, ऐसा मुझे लगता है।
जी।
<laughs> उसके पीछे कुछ कारण भी है, जैसे कि <laughs> अब जैसे कि हम लोगों को देखिए, पढ़ते समय अगर घर पर फ़ोन करना होता था तो एक वहाँ पर टेलीफोन बूथ हुआ करता था हॉस्टल के सामने, और घर पर फ़ोन करने के लिए घंटों इंतज़ार करना पड़ता था, लाइन लगानी पड़ती थी।
क्या कारण हो सकते हैं मैम उसके पीछे? जी।
और कभी-कभी झगड़े भी होते थे, नहीं मुझे बहुत ज़रूरी बात करनी है घर पर और मुझे पहले चांस दो, ऐसा रिक्वेस्ट भी करना पड़ता था।
जी।
तो वो वाला माहौल था उस समय, है ना। एक कॉल बात करने के लिए एक एक घंटा हम लोगों को इंतज़ार करना पड़ता था। लेकिन आज जो है
<laughs> जी।
सारे लोगों के हाथ में सेलफोन्स आ गए हैं।
जी, जी।
तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उस कारण से विद्यार्थियों का ध्यान उस पर ज़्यादा बैठा हुआ हमें दिखाई दे रहा है, क्योंकि पढ़ाई के तरफ जितना ध्यान देना चाहिए था उतना विद्यार्थी नहीं दे रहे, ऐसा मुझे लग रहा है।
अच्छा।
वो भी एक बात है। और दूसरी बात, हम लोग जब पढ़ते थे तो हमारे मतलब मैं जिस परिस्थिति से आई वहाँ पर सारी सुख सुविधाएँ हमें आसानी से नहीं मिली। लेकिन आज जो है विद्यार्थियों को चाहे कितने भी गरीब माँ बाप हो, लेकिन जो प्राथमिक आवश्यकता है वो पूरा करने के लिए वो लोग प्रयास कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं सुख सुविधाएँ सारे विद्यार्थियों को मिल रही है, हर एक के पास फ़ोन वगैरह भी दिखाई दे रहा है। तो कहीं ना कहीं उस फ़ोन के कारण शायद विद्यार्थियों में ये ढीलापन आया हुआ है, ऐसा मुझे लग रहा है।
जी। का ध्यान उनका भटक रहा है। जी। मैम, आप हिंदी विभाग को देखती हैं तो हिंदी विभाग में क्या छात्रों की संख्या वैसी ही है जैसे आपके समय में थी या अभी कुछ कम हुआ है?
अभी कम का मतलब जब हम लोगों ने प्रवेश लिया था उस समय भी जितने लोग थे वैसे लोग अभी भी हमें दिखाई देते हैं, उतने विद्यार्थी यहाँ पर भी प्रवेश लेते हैं। तो कुछ कमतरता करके ऐसा तो दिखाई नहीं दिया, आ, क्योंकि अभी मैं स्टेट में काम करती हूँ, स्टेट यूनिवर्सिटी है उस्मानिया यूनिवर्सिटी, और मैंने जहाँ पर पढ़ाई की वो तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, तो वहाँ पर मतलब सारे देश से विद्यार्थी आते थे, यहाँ पर हमारे राज्य से ज़्यादा आते हैं।
सेंट्रल यूनिवर्सिटी राज्य से आते जी, जी।
आ, लेकिन म, मतलब ठीक ठीक ही चल रहा है, इतना तो कुछ ये नहीं है।
मतलब हिंदी पढ़ना चाहते हैं बच्चे, हिंदी में एडमिशन।
हिंदी पढ़ना चाहते हैं बच्चे, विद्यार्थियों को लगता है कि हिंदी पढ़ना चाहिए और जब वो आ, मतलब पढ़ने के लिए आते हैं तो उनके सामने अनेक सारे प्रश्न भी निर्माण होते हैं कि कभी कभी उन्हें लगता है कि पूछते भी है कि मैडम हिंदी पढ़कर हम लोग क्या करेंगे, आगे हमारा भविष्य कैसा होगा, क्या कामकाज इसमें मिल सकता है।
जी, जी।
इस प्रकार की अनेक सारी शंकाएँ उनमें निर्माण होती है। तब हम लोग उनको बोलते हैं कि उनसे कहते हैं कि नहीं, रोज़गार के अवसर है, लेकिन बशर्त ये है कि आपको पढ़ना है, है ना।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो पहले जो है हिंदी कैसे मतलब साहित्यिक भाषा थी, लेकिन आज वो उसने अपना रूप अलग तरह से धारण किया। आज वह रोज़गार की ओर अग्रसर हुई है, आज वह प्रयोजन मूलक हिंदी बनी हुई है, है ना।
जी।
तो ये सारी चीज़ें हम लोग विद्यार्थियों को समझाते हैं कि आप ना
समझाते हैं। चलिए, आप बहुत अच्छा काम कर रही हैं और आगे भविष्य में हिंदी को आगे बढ़ाने का काम आप लोगों के कंधों पर ही है।
सही।
क्योंकि जो छात्र आगे निकलते हैं, जो हिंदी पढ़ते हैं, वही चलकर आगे जो पद होते हैं उन उन पर वो आसीन होते हैं और फिर आगे हिंदी का काम देखते हैं।
हम्म। सही।
तो एक तरह से आपके हाथों में बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है और आप इसको बखूबी निभा रही हैं।
हाँ।
धन्यवाद मैडम। सर, आप सरकारी तंत्र में हैं पूर्णतः वो और एक वैज्ञानिक संस्थान में हैं, तो ऐसे में किन कठिनाइयों का आपको सामना करना पड़ता है जब आप हिंदी में काम करते हैं और आप यह आग्रह करते हैं वैज्ञानिकों से कि आप भी हिंदी में काम करिए, तो उनको किस तरह का किस तरह की कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है? और अगर हम पूर्ण रूप से कहें वैज्ञानिक शब्दावली की मैं बात करूंगी कि उसको बनाने में किन-किन कठिनाइयों का आपको सामना करना पड़ता है, उसके बारे में बताइए।
पहले जो है हम अगर वैज्ञानिक शब्दावली के बारे में हम बात करेंगे तो भारत सरकार की ओर से यह प्रयास किया जा चुका है कि एक पारिभाषिक शब्दावली हर विज्ञान क्षेत्र के लिए बनाई गई है और वो उपलब्ध भी है।
जी।
ऑनलाइन भी उपलब्ध है और ऑफलाइन पर किताबों के रूप में भी उपलब्ध है। लेकिन जब आप देखते हैं कि भाषा का विकास तभी हो सकता है, किसी भी मायने में देखेंगे तो जब आप उसका भरपूर उपयोग करेंगे, शब्दावली का भरपूर इस्तेमाल करेंगे आप, तभी एक भाषा जो है चलती रहती है, नहीं तो कहीं ना कहीं किताबों तक ही सीमित रह जाती है।
बिल्कुल। हम्म। जी। सीमित रह जाती है।
इसलिए मेरा आजकल सरकार का एक प्रयास जारी है कि तकनीकी विषयों को लेकर और इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स को लेकर जो है भारतीय भाषाओं में विषय वस्तु उपलब्ध कराया जाए और कुछ परीक्षाएं भी जो देश के स्तर पर आयोजित की जाती हैं उनको भी भारतीय भाषा में, जैसे नीट है या जेईई हैं, उनके भा, उनको भारतीय भाषाओं में आयोजित किया जाने के बारे में चर्चा चल रही है और आजकल हिंदी में पेपर उपलब्ध भी हैं, क्वेश्चन पेपर दिए जा रहा है।
हम्म। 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 जी।
और मेरा क्या कहना है कि हमारे भारतीय वैज्ञानिक जो हैं, भारतीय भाषाओं में वैज्ञानिक साहित्य को सृजित करने पर प्रकाश डालें और वैज्ञानिक ये लक्ष्य रखें कि हर साल, हर वर्ष मेरे से एक पेपर या मैं एक लेख हिंदी में या किसी भारतीय भाषा में लिखूं और उसको आ, मैं थोड़ा प्रचार प्रसार भी करूं।
हम्म। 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 जी। जी।
भारतीय भाषाओं में जब तक आप विज्ञान को प्रचार प्रसार नहीं करेंगे तो आगे की पीढ़ियां भूल जाएंगी। बिल्कुल वैज्ञानिक शब्दावली का वो वर्चस्व ही ख़त्म हो जाएगा, प्रयोग ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि बच्चे तो अंग्रेजी मीडियम पसंद करने लगे हैं।
बिल्कुल। प्रयोग जी। जी।
तो जब आप इसका प्रचार प्रसार समाचार पत्र पत्रिकाओं में या कहीं भी आप जैसे दूरदर्शन है, ऑल इंडिया रेडियो है, ऐसे जो माध्यमों से, प्रसार माध्यमों के जरिए जो है आप वैज्ञानिक साहित्य को भारतीय जनमानस तक ले जाते हैं, आम जनता तक।
हम्म।
ठीक है कि कुछ संकल्पना संकल्पनात्मक जो शब्द हैं उनको हिंदी में या भारतीय भाषाओं में ले जाना कुछ हद तक कठिन है, लेकिन मैंने देखा कि आ, मैंने दसवीं कक्षा तक तेलुगु माध्यम से पढ़ाई की।
जी।
उसमें जब हम साइंस पढ़ रहे थे उसमें कई सारे शब्द जो हैं तेलुगु में बनाए गए हैं मैडम। जैसे कि आप ऑक्सीजन के लिए आम्लजनी यूज़ कर रहे थे, हाइड्रोजन के लिए उदजनी यूज़ कर रहे थे, कार्बन डाइऑक्साइड के लिए अच्छे से बोग्गु पुलुसु वायु बोलते थे।
अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा। हम्म हम्म।
लेकिन मैंने हिंदी में कुछ एलिमेंट्स के लिए या हो या उसके लिए ऐसे ही अंग्रेजी प्रयोग देख रहा हूँ अभी।
हम्म।
हालांकि वो भारत सरकार का नियम भी है कि एलिमेंट्स के नाम चेंज ना हो, लेकिन अगर आप हम भारतीय भाषाओं के भाषा वैज्ञानिक हो या वैज्ञानिक क्यों ना हो, इस पर ध्यान दिया जाए कि वैज्ञानिक शब्दावली का निर्माण हो चुकी है, हो चुका है और उसका प्रयोग भरपूर किया जाए वैज्ञानिक संस्थाओं में खास करके।
चेंज ना हो। अच्छा।
हर वैज्ञानिक ये प्रण लें कि हर वर्ष एक लेख भारतीय भाषाओं में लिखा जाए उनका कार्यक्षेत्र के संबंध में।
जी। भाषाओं में लिखेंगे। जी जी। जी जी।
कहीं कोई नया विज्ञान के बारे में तो लिखेंगे नहीं, उनके कार्यक्षेत्र के बारे में तो लिख सकते हैं।
<laughs> नहीं। जी।
और दूसरी बात यह है कि एक स्तरीय पत्रिका की कमी, जैसे कोई अंग्रेजी में बोलते हैं इम्पैक्ट फैक्टर वाले जर्नल की कमी हिंदी में है, उस पर इस विषय के बारे में देखने वाले लोगों को ध्यान दिया जाना चाहिए कि एक स्तरीय पत्रिका का प्रकाशन सरकार की ओर से हो जाना चाहिए, जिससे वैज्ञानिक साहित्य भारतीय भाषाओं में उपलब्ध हो।
हम्म। जी। जी। हम्म। होना चाहिए। जी जी। तो सर आपने बहुत अच्छे से बताया कि किस तरह से हम लोग हिंदी को वैज्ञानिक शब्दावली का प्रयोग करते हुए आगे बढ़ा सकते हैं। और निश्चय ही जो जिस भाषा का प्रयोग नहीं होता, जो भाषा पुरानी हो जाती है, जो भाषा किताबों में रह जाती है, अंततः वो भाषा सभी लोग मृत भाषा हो जाती है और सभी लोग भूल जाते हैं उसको।
हम्म। जी। हम्म। मृत भाषा मृत भाषा हो जाती है। हम्म।
लेकिन हिंदी चूँकि अपने आप में इतनी समृद्ध है और सरल है कि वो अपने साथ सारी भारतीय भाषाओं को लेकर चलती है और यही कारण है कि आज भी वो जीवित है।
जी। करेक्ट।
बल्कि भारतीय भाषाओं के साथ-साथ उसमें कई विदेशी शब्दों को भी हम देखते हैं, जिन्हें हिंदी ने अपने प्यार से अपनाया है और चल रहा है।
सही है। हम्म। जी जी।
तो आपने बहुत अच्छी बात बताई सर कि अगर एक हम लोग लेख भी लिखते हैं वैज्ञानिक लोग तो उस भाषा का प्रयोग निरंतर बना रहता है।
सही है। हम्म। यह कोई एक एक आदमी का योगदान ऐसा नहीं है, ये एक सामूहिक प्रयास होना चाहिए कि सारे संस्थानों पर या कोई भी वैज्ञानिक संस्था जो अनुसंधान करता है उसमें वैज्ञानिकों को सोचना चाहिए कि अपनी भाषा के प्रति, अपनी संस्कृति के प्रति, सभ्यता के प्रति, उसका विकास के को लेकर एक एक तरह का समर्पण भाव होना चाहिए, क्योंकि अगर ऐसा कोई नागरिक नहीं सोचता है तो वो भाषा वहीं ख़त्म हो जाती है, संस्कृति का विकास आगे बढ़ना भी नहीं होता है।
जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। जागरूकता बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। ख़त्म हो जाएगी। नहीं होता। जी, जी। और भाषा जो है वो संस्कृति की वाहक होती है, तो इसीलिए अगर हम चाहते हैं कि भारत का इतिहास अनेकों समय तक चलता रहे तो उसे हमें भाषा के ज़रिए ही आगे बढ़ाना होगा।
यस जी, करेक्ट। जी।
आपने पत्रिका की भी बात की सर, वो भी बहुत अच्छी बात है और जहाँ भी ये बात पहुँचेगी कभी ना कभी हम देखेंगे कि एक पत्रिका की शुरुआत होगी।
यही उम्मीद यही उम्मीद है मैडम। जी जी।
ये जो अभी सुब्बा राव जी ने एक बहुत अच्छा पत्रिका के बारे में सुझाव दिया और एक लेख लिखने के बारे में, मैं आपको बताऊँ ये एक ऐसा उपाय है जिससे तकनीकी साहित्य आगे बढ़ सकता है।
जी सर। जी, जी। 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 बिल्कुल।
आपको मैं ये बताऊँ कि हम एनएमडीसी में पिछले कई दशकों से हर साल एक तकनीकी हिंदी सेमिनार का आयोजन करते हैं।
हुँ। अच्छा।
तो उसमें टेक्निकल विषय पर जो हमारे खान वैज्ञानिक हैं या लौह अयस्क के वैज्ञानिक हैं, वो उसमें लेख लिखते हैं, अपना प्रेजेंटेशन देते हैं।
जी। हुँ।
और पिछले लगभग 20 वर्षों से हर वर्ष हमारी एक तकनीकी पत्रिका छपती है परियोजनाओं से।
हुँ, हुँ।
चार पत्रिकाएँ हमारी छपती हैं जो जिसमें सिर्फ तकनीकी लेख होते हैं।
अच्छा।
और ये मैंने इस प्रथा को लगातार बनाए रखने के लिए सभी परियोजनाओं में इसको शुरू किया और उसका एक बहुत अच्छा असर ये हुआ है कि ये पत्रिकाएँ जब दूसरी जगहों पर जाती हैं तो लोगों को पता चलता है कि हिंदी में भी तकनीकी रूप से लिखा जा सकता है और कोई भाषाविद नहीं लिख रहा है उसको, उसको एक सामान्य कर्मचारी लिख रहा है, एक अधिकारी लिख रहा है, उसकी जो बोलचाल की भाषा है उसमें लिख रहा है।
बिल्कुल। हुँ। जी, जी, जी।
हम कहते हैं ना अक्सर राजभाषा के बारे में बात करते हैं कि बोलचाल की हिंदी का प्रयोग करिए।
हम्म हम्म।
जी, जी।
हालांकि हमारे बहुत सारे मैडम यहाँ पर हैं जो भाषाविद हैं, बहुत सारे भाषाविद इस बात से कभी-कभी नाराज़ भी होते हैं कि हम हिंदी जो है उसमें बोलचाल के इतने शब्द आ रहे हैं कि भाषा की प्रकृति बिगड़ बिगड़ रही है, और ये अक्सर हमें सुनने को मिलता है।
जी। हुँ।
लेकिन भाषा क्या है? भाषा तो एक बहता नीर है, उसमें जितने आप भाषाओं के शब्दों को ले सकेंगे।
बिल्कुल।
और हिंदी की प्रकृति तो ऐसी समावेशी प्रकृति है, दूसरी भाषाओं के शब्दों को अपनाना, उनको लेके आगे बढ़ना, ये हिंदी की प्रकृति है और इसीलिए हिंदी आज भी विकासशील भाषा है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो अभी सुब्बा राव जी ने कहा वो मैं उस बात को और आगे बढ़ाना चाहूँगा कि ये काम हमें ज़रूर करना चाहिए, राष्ट्रीय स्तर पर करना चाहिए।
बिल्कुल, बिल्कुल।
और हमारी पत्रिकाओं को राष्ट्रीय स्तर पर इसलिए पुरस्कार भी प्राप्त हुए हैं क्योंकि उसमें तकनीकी विषय शामिल किए गए हैं।
हम्म।
हमारे पास तकनीकी साहित्य है लेकिन अनूदित रूप में है, ट्रांसलेटेड है।
हम्म। हाँ।
वो तक अनूदित भाषा की एक अपनी सीमा होती है, जबकि मूल भाषा, और वो भी कोई जो काम करने वाला अपने कार्य से संबंधित भाषा में हिंदी में लिखे तो बहुत अच्छा रहता है।
सीमा होती है मूल रूप में। जी। लिखेगा। जी।
इसलिए हम लोग इस बात का ध्यान रखते हैं कि हर साल ऐसे सेमिनार हों, हर साल ऐसी पत्रिकाएं हों, तो आपको बहुत सारी पत्रिकाएं इस तरह की हम हमारे पास ही उपलब्ध हैं।
अच्छा।
तो ऐसे दूसरे संस्थानों को भी इस तरफ आगे बढ़ना चाहिए तभी, क्योंकि हमारा क्षेत्र लौह तक है या मिनरल तक है या माइंस तक है, उससे भी आगे बढ़ने की ज़रूरत है।
मैं
बिल्कुल, बिल्कुल।
मैं यहाँ पर एक छोटा सा पॉइंट ऐड करना चाहता हूँ कि जिस लेबोरेटरी में काम करने वाले जो साइंटिस्ट हैं, जिस भाषा से ताल्लुक़ रखते हैं, जो कि कोई अगर अब मिश्र जी मिश्र जी का ले लीजिए, ये कानपुर से हैं, ऐसे ही कानपुर से रहने वाले वैज्ञानिक हैदराबाद में भी हैं, दिल्ली में भी हैं, हर हर लेबोरेटरी में देश के हर कोने से वैज्ञानिक लोग उपस्थित हैं।
जी। हम्म। जी। हाँ। जी। बिल्कुल। जी। जी।
वो अपनी भाषा को लेकर एटलीस्ट ये सोचे, कम से कम ये सोचे कि मैं हिंदी में लिखूं।
हाँ।
कोई तेलुगु वाला वैज्ञानिक है तो तेलुगु भाषी तेलुगु भाषा में लिखें, या अपनी अपनी भाषा का विकास हो, इसके बारे में सोचना चाहिए।
हाँ। जी। जी। बिल्कुल।
हर अपनी अपनी भाषा में हिंदी भाषी आगे आ सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। और
क्यों? क्योंकि अधिक मात्रा में वही लोग हैं।
जी, जी।
देश में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषा हिंदी है।
हाँ। जी, जी। आज तो विश्व के अ अ, स्तर पर हम देखें तो चौथी चौथी भाषा है।
हाँ हाँ, विश्व के स्तर पर जब बात करते हैं तो हिंदी भाषी वैज्ञानिकों को इस क्षेत्र में आगे आना चाहिए कि कुछ लेख हिंदी में उपलब्ध कराया जाए।
जी, जी, जी।
मैं रुद्रनाथ मिश्र जी के इस बात से इत्तेफाक रखता हूँ कि हमने भी नेशनल जो राष्ट्रीय संगोष्ठियाँ करते हैं तो मुझे कभी कमी नहीं महसूस हुई, भरपूर लेख आते हैं उसमें।
हुँ। हुँ, हुँ। जी, जी।
लेकिन जब हम आ, किसी से रिक्वेस्ट करते हैं, अनुरोध करते हैं कि आपके कार्यक्षेत्र से संबंध में एक लेख लिखें, तो पीछे हट जाते हैं।
हाँ। <laughs> नहीं तो वही उन्हें प्रोत्साहन की ज़रूरत है और और आप लोग अपने-अपने स्थान पर अपना बहुत ही महत्वपूर्ण अ, कार्य कर रहे हैं, सभी को प्रोत्साहित कर रहे हैं, आगे बढ़ा रहे हैं और हिंदी में काम करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया काम आप लोग कर रहे हैं।
मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि हाँ, हर वर्ष एक लेख। जी जी।
सर, आपके से मेरा ये प्रश्न है कि आप एक प्रॉफिट मेकिंग कंपनी में हैं जहाँ पर, तो ऐसे में हिंदी का कितना योगदान वहाँ पर मतलब देखा जा सकता है?
जी।
हिंदी को किस तरह से देखा जाता जा सकता है?
जी जी बिल्कुल मैडम, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया है।
जी।
आजकल एक ये बार बार ये प्रश्न उठता है कि पीएसयूज़ प्रॉफिट ओरिएंटेड हो गए हैं और ऐसे में अ, हिंदी क्या अनिवार्यता है वहाँ पर, क्या ज़रूरत है हिंदी की?
जी। हम्म। हम्म।
मैं समझता हूँ कि इस समय सबसे ज़्यादा प्रासंगिकता हिंदी की है, बल्कि और प्रासंगिकता बढ़ गई है, क्योंकि अगर आप अपना प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं तो जनता के लिए जनता की भाषा में उसकी विशेषताएं बताएंगे तो जनता को समझ में आएगा, लोगों को समझ में आएगा कि इनके प्रोडक्ट की, इनके उत्पाद की विशेषताएं क्या हैं।
जी। हम्म।
आज हिंदी अंग्रेजी कितने लोग जानते हैं भारत में? अगर हम पिछले सेंसस के आंकड़े लें तो प्रथम भाषा के रूप में 0.02% लोग ऐसे हैं जो जिनकी प्रथम भाषा हिंदी है।
जी।
तो वो अंग्रेजी जानते भी होंगे तो समझते कितना है या सहज कितना है उसमें।
जी।
और आप देखिए आज मीडिया का कोई भी साधन उठा के आप देख लीजिए, हिंदी और भारतीय भाषाओं के विज्ञापनों की भरमार है।
हम्म।
उसके पीछे कारण यही है कि आज हमारे अगर हमें अपने उत्पाद बेचने हैं तो हमें जनता को बताना है, और जनता को बताना है तो उनकी भाषा में बताना है।
भाषा में आना पड़ेगा।
अब भाषा सबसे बड़ा इंस्ट्रूमेंट होता है लोगों को अपनी तरफ जोड़ने का, तो इसकी प्रासंगिकता हमारे लिए और अधिक बढ़ गई है।
जी, जी। जी।
तो जब भी हम कोई काम करते हैं, हमारे परियोजनाएं बैलाडीला में हैं जो छत्तीसगढ़ में हिंदी भाषी क्षेत्र में, अब वहाँ पर हम अंग्रेजी में अगर कुछ करें तो शायद लोगों को समझ में नहीं आएगा।
हम्म।
और हमारे प्रोडक्ट्स न सिर्फ हमारे एनएमडीसी के, बाकी आप देखिए जो लोग अपने प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं वो जनता को जनता की भाषा में बेचते हैं। इवन विदेशी कंपनियों को आप देखिए, मल्टीनेशनल कंपनीज जो हैं उन्होंने अपनी सेल्स टीम जो है उनको हिंदी भाषा सीखने के लिए प्रोत्साहित करना शुरू कर दिया है कि वो सीखें और जहाँ पर हैं वहाँ की भाषा को अपना करके उनको बताएं लोगों को, तभी तो प्रोडक्ट बिके।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी। हम्म। हाँ। जी।
और जब प्रोडक्ट आपका बिकेगा तभी आपको लाभ प्राप्त होगा।
जी, जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो मैं समझता हूँ हिंदी इस और क्षेत्रीय भाषाएं भी इस दिशा में बहुत बड़ा योगदान कर रही हैं।
हाँ, हाँ। सर, आपने बहुत अच्छी बात कही कि अगर हमें प्रॉफिट बनाना है तो भी जनता के दिलों तक पहुंचना होगा और दिलों तक पहुंचने के लिए उनसे उनकी भाषा से अच्छा और कोई माध्यम नहीं हो सकता, क्योंकि भाषा एक हम सभी के मस्तिष्क में जब हम बचपन से सुनते आते हैं जो भाषा, वो हमारे दिल में बैठी होती है और वो हमारे दिल की भाषा होती है।
जी जी बिल्कुल।
और उसी तरह से हिंदी को हम देखते हैं कि उसका जो विकास हुआ है वो एक दिन में या कुछ दिनों में नहीं हुआ है, एक लंबे अरसे से हुआ है और सभी भारतीय भाषाओं के मिश्रण से हुआ है।
जी जी।
तो इसीलिए हिंदी का योगदान जो है हमारे देश में बहुत महत्वपूर्ण है और अगर आप, जी हाँ, बिल्कुल प्रॉफिट कमाना चाहते हैं तो हिंदी को <laughs> अपनाना पड़ेगा।
इसलिए हिंदी अब कोई बाध्यता नहीं रही है, ना अनिवार्यता रही है सरकार की तरफ, ये एक आवश्यकता बन गई है।
<laughs> जी।
और जब आवश्यकता बन जाती है तो हम उसको उसको अपनाते ही हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। अपनाना ही पड़ेगा। जी।
मैडम, आज़ादी की अगर हम बात करें, स्वतंत्रता संग्राम की, तो उस समय अ, हिंदी की जो स्थिति थी, उस समय की जो हिंदी थी, उससे और आज की हिंदी में कितना अंतर दे, देखती हैं आप?
तो आज़ादी की जो लड़ाई लड़ी गई थी उस समय हिंदी ने अपनी अहम भूमिका निभाई थी, क्योंकि भारत देश एक ऐसा देश है जिसमें अधिकतर लोग हिंदी बोलते हैं, हिंदी जानते हैं और बहुत बड़ा भूभाग हिंदी से संबंधित है। इसी कारण उस समय के जो भी हमारे राजनेता थे उन्होंने हिंदी को ही क्यों चुना? क्योंकि हिंदी ने ही स्वतंत्रता आंदोलन में अपनी अहम भूमिका निभाई है और स्वतंत्रता आंदोलन में वह महत्वपूर्ण भाषा रही है। क्यों? क्योंकि लोगों के मन तक जाकर पहुंचना, जैसे आपने कहा है कि जनसाधारण की बोली में जाकर उनके मन को छूना, ये जो बात है ये बहुत महत्वपूर्ण बात हमें दिखाई देती है।
जी। हम्म।
इसलिए उस समय देखिए गांधी जी के विचारधारा को भी देखिए कि गांधी जी ने भी जो स्वतंत्रता आंदोलन में अपनी लड़ाई लड़ी थी तो उन्होंने भी हिंदी के हिंदी को ही ज़्यादा महत्व दिया था और हिंदी में ही वो भाषण करते थे।
जी। बिल्कुल।
उतना ही नहीं बल्कि उनके साथ जो भी राजनेता थे उनको भी वह हिंदी में ही भाषण देने के लिए बोलते थे।
जी।
और उनका मानना ये था कि लोगों तक अपनी विचारधारा को पहुंचाने के लिए, अंग्रेज़ों की जो कूटनीति है उससे अवगत कराने के लिए हिंदी एक सशक्त भाषा है जो जन के मन तक जाकर पहुंचती है, ऐसी उनकी मान्यता थी।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
इसलिए उन्होंने वो आते हैं गुजरात से, लेकिन गुजराती में और फिर अंग्रेज़ी में भी उन्होंने पत्रिकाएं निकाली है, लेकिन हिंदी लोगों तक पहुंचाने के लिए नवजीवन नामक पत्रिका का भी उन्होंने संपादन किया था।
संपादन किया।
और उसका भी उद्देश्य यही था कि लोगों तक अपनी विचारधारा को पहुंचाया जाए और देश को आज़ादी मिले।
जी। पहुंचाना। हम्म।
इसलिए हिंदी का बहुत बड़ा योगदान हमें स्वतंत्रता आंदोलन में दिखाई देता है। और उसके बाद भारतेंदु हरिश्चंद्र है, राजा राम मोहन राय है, राजगोपालचारी है, दयानंद सरस्वती है, या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी है, मैथिली शरण गुप्त है।
हम्म। हम्म।
वहाँ से लेकर अगर हम लोग देखेंगे तो प्रेमचंद तक भी अनेक सारे रचनाकारों ने, राजनेताओं ने अपने अपने तरीके से हिंदी के माध्यम से ही लोगों तक पहुँचने का काम किया है।
हम्म। जी।
इसलिए भारतेंदु ने भी फिर बाद में उनके साहित्य के माध्यम से यही बताने की कोशिश की कि अंग्रेज़ लोग किस तरह से देश को लूट रहे हैं, है ना।
हम्म हम्म।
इसलिए कहते हैं अंग्रेज राज सुख साथ सजे सब भारी, पैदन विदेश चली जात यह है अति ख्वारी।
हम्म। यही दुख भारी। जी जी।
तो इस प्रकार से लोगों को मतलब जो सच्चाई है, जो यथार्थ है, उसको लोगों के सामने तक ले जाने का काम साहित्य के माध्यम से भी हमारे यहाँ पर साहित्यकारों ने किया है।
हम्म।
इसलिए स्वतंत्रता आंदोलन में हिंदी ने जो है अपनी अहम भूमिका निभाई है, ऐसा मुझे लगता है।
आज की जो हिंदी है वो उस पर अ, उस पर आप क्या कहेंगी?
हम्म।
मतलब कितनी बदल गई है?
हाँ, तो आज की हिंदी मतलब उस समय की हिंदी में और आज की हिंदी में बहुत सारा परिवर्तन हमें दिखाई देता है। जैसे कि सर ने भी बताया, पहले की जो हिंदी थी वह साहित्य को केंद्र में रखकर हम लोग उसको अगर देखेंगे तो साहित्य तक सीमित थी, लेकिन जैसे जैसे बदलाव आते गया है ना, और उसी प्रकार से हिंदी ने भी अपने रूप को बदल दिया है।
बदला।
अपने आप को उसने क्या किया, भारत के अन्य जो भी शब्द है उसको उसने आत्मसात किया और इसलिए हिंदी का आज विकास होता हुआ हमें दिखाई देता है।
हम्म। हम्म।
तो साहित्य से निकलकर मैंने कहा कि आज वह तकनीकी भाषा तक पहुँच गई है, प्रयोजन मूलक हिंदी बनी हुई है।
पहुँच गई है।
आज वह दफ्तर में काम कर रही है, है ना, तो सरकारी कामकाज की भाषा आज हिंदी बनी है।
हम्म हम्म।
सर मैं आपको बताती हूँ कि आपने जो कठिन शब्दावली की बात कही, तो कठिन शब्दावली हम लोग हिंदीतर भाषा क्षेत्र में रहते हैं और इसी कारण हम लोग भी अब क्या कर रहे हैं, विद्यार्थियों को ध्यान में रखकर हिंदीतर भाषा के विद्यार्थी है, इसलिए सिलेबस पाठ्यक्रम ऐसा बनना चाहिए जो विद्यार्थी को समझ में आए, उसके लेवल तक जाकर, उसके मानसिक स्तर तक जाकर कि वह किस प्रकार से सोचता है, किस प्रकार से बोलने की कोशिश करता है, उसको ध्यान में रखते हुए अभी हाल ही में हमने आ, इतने दिन sir degree first year second year में ही हिंदी लागू थी द्वितीय भाषा के रूप में, लेकिन इस साल से तृतीय वर्ष के रूप में भी अभी हिंदी लागू हो रही है।
बिल्कुल।
अभी इस महीने से ही उसकी भी शुरुआत हो रही है। तो नई किताब हमने अभी निकाली है, मतलब अंडर प्रिंटिंग में है।
निकाली है। जी।
तो वहाँ का जो सिलेबस हमने बनाया है, पाठ्यक्रम जो बनाया है, उसमें हमने यही ध्यान दिया है कि अधिकतर मतलब साहित्य ज़्यादा ना हो, कार्यान्मुखी साहित्य, कार्यान्मुखी हिंदी हो, कार्यालय की हिंदी हो, इस प्रकार की पाठ्यक्रम सारणी को हमने वहाँ पर लागू किया है।
हम्म।
रोज़गार की भाषा हो, उस पर भी ध्यान दिया है।
हम्म।
और उसके अलावा सर सरल शब्दावली को हमने वहाँ पर लागू करने का प्रयास किया है। जहाँ जहाँ पर
ये तो बहुत अच्छी
बहुत अच्छा।
जहाँ जहाँ पर कठिन ऐसे शब्द दिखाई दिए वहाँ पर भी हमने उसको अधिक सरल किया है।
बहुत अच्छी बात है मैम। सरलीकरण जी जी।
बहुत अच्छा।
तो ये हमारे पास भी अब चल रहा है सर, क्योंकि हम लोग बहुत बेजोड़ भाषा में और बेजोड़ शब्द लेंगे, कठिन लेंगे तो फिर विद्यार्थियों को समझ में नहीं आएगा, तो फिर वो किस प्रकार से उस ज्ञान को हासिल करेगा, ये भी प्रश्न हमारे सामने दिखाई देता है।
नहीं है।
इसीलिए हिंदीतर भाषा के छात्र है तो उनके लेवल पर जाकर ही उनको समझाना है, इसको भी हमने वहाँ पर ज़्यादा ध्यान दिया है मैडम।
बहुत अच्छी बात कही मैडम आपने कि आपने पाठ्यक्रम में भी बदलाव किया है और विद्यार्थी को ध्यान में रखते हुए आप लोग पाठ्यपुस्तक का निर्माण कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत अच्छी बात है और थर्ड ईयर में भी आपने हिंदी लागू किया है, वो भी बहुत अच्छी बात है।
हम्म। हाँ, डिग्री के फाइनल ईयर में अभी आ रहे हैं।
और कार्यालय हिंदी आप सिखा रहे हैं या प्रयोजन मूलक जी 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 जी, तो इससे उनको रोज़गार मिलने में भी सहायता मिलेगी।
हम्म, पत्रकारिता है, जनसंचार माध्यम, तो इस प्रकार का रोज़गार से संबंधित। हाँ हाँ, तो
बहुत अच्छी बात मैम आपने की और हम बहुत बधाई देते हैं आपको कि आप इतना अच्छा काम कर रही हैं।
thank you madam. हाँ।
अ, सर मैं आपकी तरफ आती हूँ तो सरकारी कार्यालय में किस तरह से हिंदी का हम योगदान देखते हैं? एक सरकारी कार्यालय जब कार्य करता है, क्योंकि आप एक साइंटिफिक विभाग में हैं जहाँ पर अनुसंधान का काम होता है, रिसर्च का काम होता है और काफ़ी सारे टेक्निकल टर्मिनोलॉजीज़ होते हैं और उनको लेते हुए आप लोग हिंदी को किस तरह से आगे बढ़ाते हैं और कितना अलग है सरकारी कार्यालय का हिंदी कामकाज उपक्रम से?
विज्ञान को भारतीय भाषाओं में प्रचार प्रसार करना वो अलग बात है।
जी।
और ये जो कि संविधान के आर्टिकल 351 के अंतर्गत हम देख सकते हैं कि हिंदी के विकास के लिए संघ सरकार को हर संभव प्रयास किया जाना है कि विज्ञान के क्षेत्र में हो या भारत के सामाजिक संस्कृति को प्रतिनिधित्व करते हुए हर संभव प्रयास किया जाना चाहिए कि हिंदी का विकास हो।
जी। जी।
वो वो एक अलग मुद्दा है।
जी।
और ये जब तक जब आप पूछ रही थी कि अ, सरकारी कामकाज में एक अनिवार्यता है, संवैधानिक अनिवार्यता है कि आपको शासकीय प्रयोजनों के लिए आप राजभाषा के रूप में हिंदी का प्रयोग करना अनिवार्य है।
हम्म। हम्म। जी। सर आप जब राजभाषा की बात कर रहे हैं तो अभी जो हमारा अमृत महोत्सव चल रहा है उसको लेकर कुछ बताइए कि अमृत महोत्सव में चूँकि आज़ादी को हमारे 75 साल पूरे होने जा रहे हैं, उसमें हिंदी का हिंदी को आप किस तरह से देखते हैं? छोटा सा।
देखिए, पहली बात आपने सही कहा कि आज़ादी का मतलब क्या है।
जी।
हम अपना शासन खुद करना।
जी।
अपना शासन जब हम खुद करते हैं तो इसका कोई माध्यम होना चाहिए।
जी।
आप एक विदेशी भाषा को शासन में अपनाते हैं तो आज़ादी जो शब्द है उसकी संकल्पना ही ख़त्म है।
हम्म। हम्म। खत्म हो जाती है।
इसलिए हम लोगों को ये सोचना चाहिए कि जब हम आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, आज़ादी की जो लड़ाई को याद कर रहे हैं, अपने स्वतंत्रता का महत्व के बारे में हम चर्चाएँ कर रहे हैं, तो हमें ये सोचना चाहिए कि हर सरकारी कर्मचारी के ऊपर ये संवैधानिक दायित्व है कि उसे संघ सरकार के प्रयोजनों के लिए, शासकीय प्रयोजनों के लिए हिंदी को ही माध्यम के रूप में अपनाया जाए, तभी आज़ादी का जो महत्व जो है वो बना रहेगा।
जी। हम्म। जी। वो पूर्ण जी, जी, जी।
जब तक आप उसके लिए एक विदेशी भाषा का उपयोग करने लगे तो आज़ादी का जो पूरा जो अर्थ है वो नष्ट हो जाएगा।
पूर्ण मतलब वो नहीं है। बहुत अच्छी बात कही सर आपने। मैं अब आपकी तरफ चलती हूँ सर। आप बताइए कि पचहत्तर साल जो हमारे पूरे हुए हैं, आप किस तरह से देखते हैं भाषा, हिंदी भाषा का योगदान या अब क्या होना चाहिए?
देखिए, ये आज़ादी का अमृत अमृत महोत्सव भी है और पचहत्तर वर्ष हमारी आज़ादी को पूरे हुए। लेकिन आप देखिए कि जिस तरह से हमारी दास्तां थी भाषा के मामले में, वो तो ख़त्म हो गई है।
जी।
अब भाषाई दास्तां नहीं रही हमारे पास, मानसिक दास्ताएँ अभी भी हैं, इसमें इससे इनकार नहीं किया जा सकता, भाषाई दास्तां नहीं रही है।
जी।
हम लोग एक आत्मनिर्भर भारत की ओर बढ़ रहे हैं। पहले हम लोगों ने शुरुआत की थी विकास करने की, अब हम आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ रहे हैं। जैसे हमारे प्रधानमंत्री जी ने भी कहा, माननीय मंत्री प्रधानमंत्री जी ने, कि हम भारत आत्मनिर्भरता की ओर बढ़ रहा है और यही पचहत्तर साल की सबसे बड़ी हमारी उपलब्धि है कि अब हम आत्मनिर्भर हो रहे हैं, न सिर्फ अपने उत्पादों के मामले में, अपनी सेवाओं के मामले में, बल्कि अपनी भाषा के मामले में भी हम अब पूरी तरह से आत्मनिर्भर हो रहे हैं और ये आत्मनिर्भरता ही हमें आगे प्रगति का रास्ता दिखाएगी।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी, बिल्कुल। बहुत अच्छी बात आप लोगों ने की और इस परिचर्चा में आप सभी ने अपना समय निकाल कर आप लोग यहाँ आए और भाग लिया परिचर्चा में और मैं आप सभी का एक बार फिर धन्यवाद देती हूँ। और आपने बहुत अच्छी तरीके से बताया कि किस तरह से सरकारी कार्यालय में काम हो रहा है, किस तरह से उपक्रम में काम हो रहा है और एक विश्वविद्यालय की जब हम बात करते हैं जहाँ पर पढ़ने और पढ़ाने की बात होती है तो वहाँ पर भी हम देखते हैं कि किस तरह से हिंदी का की जड़ें जो हैं वो और मजबूती से होती जा रही हैं, मजबूत होती जा रही हैं। आप सभी का पुनः एक बार धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्ते।
निज भाषा उन्नति अहे सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटत न हिय के शूल। भारतेंदु जी ने ये बात बहुत पहले कही थी, लेकिन ये बात आज भी लागू होती है। और अगर हम भारत की बात करते हैं तो एक कहावत है, कोस कोस पर बदले पानी, चार कोस पर बानी। ये बात भारत पर सशब्द लागू होती है, क्योंकि यहाँ पर इतनी विविधता है भाषा को लेकर, जहाँ पर हर चार कोस पर भाषा बदल जाती है। ऐसे में पूरे राष्ट्र को, पूरे देश को एक भाषा में बांध कर रखना बहुत ही ज़रूरी होता है और बिना भाषा के हम अपनी संस्कृति का संवहन भी नहीं कर सकते, आगे भी नहीं बढ़ा सकते। इसीलिए हमें ये ध्यान रखना है कि हमें हिंदी को आगे बढ़ाना है। आज भले ही वो विश्व पर चौथी से तीसरी स्थान पर पहुंच गई है, लेकिन जिस तरह से आज हम देख देख रहे हैं कि हिंदी का परचम देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी लहरा रहा है, तो वो दिन निश्चय ही दूर नहीं जब हिंदी पूरे विश्व को एक सूत्र में बांधेगी और फिर से भारत देश सोने की चिड़िया कहलाएगा। इन्हीं बातों के साथ मैं लेती हूँ एक बार फिर आपसे विदा। होगी फिर मुलाकात नए कार्यक्रम में, तब तक के लिए अलविदा हैदराबाद।